हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Cook With Neeti में। तो जैसे कि बारिश का मौसम है और लॉकडाउन है, सब लोग घर पर ही हैं, तो कुछ ना कुछ खाने का तो बनता ही है। तो क्यों ना हम बनाएं आज घर पर ही स्ट्रीट वाली पकौड़ी और गर्मा गर्म चाय के साथ हम उसका मज़ा लें। तो बहुत ही आसान तरीके से हम स्ट्रीट पकौड़ी बना रहे हैं घर पर ही। तो चलिए शुरू करते हैं हम इसकी रेसिपी।
तो जैसे कि बारिश का मौसम है तो क्या हम जो पकौड़ियाँ हैं वो खाना बहुत पसंद करते हैं गर्मा गर्म चाय के साथ। तो क्यों ना मैंने सोचा कि क्यों ना हम स्ट्रीट वाली पकौड़ियाँ बनाकर रेडी करते हैं। जो आपने देखा होगा गाँव में या रोड के साइड में जो पकौड़ियाँ मिलती हैं ना, वो भी बहुत ही टेस्टी लगती हैं विद ओनियन के साथ। तो आज हम वही ट्राई कर रहे हैं। तो उसके लिए मैंने लिए हैं यहाँ पे आलू, 6-7 मैंने आलू लेकर और उसको पतला पतला इस तरीके से पीसेस में कट कर लिया है। और अभी हम क्या करेंगे, हम डालेंगे इसमें, ये देखिए मैंने मोटी मोटी प्याज़ें काटी हुई हैं, ये बड़े वाले साइज़ की 2 प्याज़ें ली हुई हैं, 4 से 5 मैंने हरी मिर्च ली है क्योंकि मैं स्पाइसी बना रही हूँ, ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद हम लेते हैं यहाँ पर, ये मैं राजधानी बेसन ले रही हूँ, तो बेसन डाल देते हैं हम इसमें 1 बाउल। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे कॉर्नफ्लोर यानी मक्के का आटा, वो भी हम यहाँ पर डालेंगे, हाफ बाउल डालेंगे वो। इससे क्या है, थोड़ा कुरकुरापन आता है। और मार्केट में ज़्यादातर बेसन की जगह हम जो हम खाते हैं टेस्ट तो बहुत आता है, लेकिन बेसन की जगह वो लोग कॉर्नफ्लोर ज़्यादा यूज़ करते हैं। तो ये डाल दिया हमने। अब हम डालेंगे इसमें ये हर डाल रहे हैं अमचूर पाउडर 1.5 स्पून। उसके बाद हम डालेंगे यहाँ पे 1 स्पून डाल रहे हैं हम टर्मरिक पाउडर, 1 स्पून डालेंगे यहाँ पे रेड चिली पाउडर। और फिर हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा लगभग 2 टेबल स्पून ये धनिया है, जो मोटा धनिया है, थोड़ा रोस्ट किया हुआ है, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना, थोड़ा सा ही रोस्ट करना है। तो मैंने इसमें धनिया ऐड किया हुआ है मोटा वाला, क्योंकि जब हम खाते हैं ना ये मुंह में आता बहुत अच्छा लगता है। तो ये ऐड कर लिया है। और अब लास्ट में जाएगा इसमें नमक। नमक हम इसमें डालेंगे 1.5 स्पून, या कह लीजिए टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक ऐड कर रहे हैं। अभी क्या करना है, हमें इसको सभी को हाथ से मिक्स कर रही हूँ क्योंकि क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है, तो मैं इसको हाथ से पहले हमें सूखा ही इसमें मिक्स करना है।
डायरेक्ट पानी नहीं डालना है। मैंने सारी सूखी चीज़ें इसमें मिक्स कर दी हैं और अब हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और ऑयल गरम है। ऑयल मैंने जब मिक्स करने लगी थी तभी ऑयल गरम कर लिया है। और इस पकौड़े की एक स्पेशलिटी है कि ये हम मस्टर्ड ऑयल में बना रहे हैं, क्योंकि वो लोग ज़्यादातर मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करते हैं। आप चाहें कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और इसमें आधा कप से भी कम पानी लगा है। काफ़ी ये थिक है, मैंने लिक्विड नहीं, मतलब ज़्यादा ढीला नहीं है ये, क्योंकि वो लोग ऐसे ही बनाते हैं और हमें वही टेस्ट चाहिए। तो अभी हमें क्या करना है, ऑयल गरम है तो हम इसको इस तरीके से 1 बाय 1 नहीं डालना है, हमें ऐसे उठाएंगे और इस तरीके से थोड़ा फैलाते हुए हमें इसमें डाल देना है। जितना भी इसके अंदर आ जाए हम उतना इसमें डाल देते हैं और जितने बैच हमें बनाने हैं उतना ही हम इसको सेकते जाएंगे। तो अभी हम इसको डाल देते हैं इस तरीके से और फ्राई होने देते हैं। एक साइड से सिक गई हैं तो अभी हम इसको क्या करेंगे, पलट लेते हैं इस तरीके से। और इसको पलटते हुए हमें ये कुरकुरी होने तक तलनी है, तो तल लेते हैं इनको। ये अच्छे से फ्राई हो गई हैं, काफ़ी कुरकुरी बनकर रेडी हुई हैं और आप देख रहे हैं बहुत ही देखने में अच्छी भी लग रही हैं और डेफिनेट टेस्टी भी बनी है। तो अभी हम इनको इस तरीके से साइड में कढ़ाई के लगाते हुए कि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए, और इसको हम निकाल लेते हैं प्लेट में और सर्व करेंगे।
तो ये मेरी बिल्कुल टेस्टी टेस्टी स्ट्रीट पकौड़ी बनकर रेडी हो गई है। लास्ट में हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और मार्केट में वो लोग चाट मसाला यूज़ करते हैं इस तरीके से। देख लेना आप इस तरीके से ऑनियन जब इसमें आ रही है और साथ में हरी मिर्च हो, खाने में तो मज़ा ही आने वाला है। तो हम इसको कर रहे हैं ऑनियन और जो रेड वाली चिली होती है उसकी चटनी के साथ सर्व। बहुत ही टेस्टी गर्मा गर्म चाय के साथ गर्मा गर्म पकौड़ियाँ हो जाएं बारिश में तो इसका मज़ा ही अलग है। बहुत आसानी से बन जाती हैं और फटाफट बन जाती हैं। बनाते थोड़ा सा ध्यान रखना है, जो हम आलू ले रहे हैं उसको हम बराबर साइज़ में पतला पतला काटें, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करें और हम उसे बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम भी नहीं होनी चाहिए, मीडियम हाई फ्लेम पर हमें उसको फ्राई करना है। दूसरा, अगर आप कॉर्नफ्लोर नहीं डाल रहे हैं तो उसकी जगह आप सूजी भी ऐड कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से, दूसरा जब हम उसको सबको मिक्स कर रहे हैं तो पानी उसमें बहुत ज़्यादा नहीं लगता है। पानी की क्वांटिटी आप बहुत ज़्यादा कम रखें, बहुत ज़्यादा हमें उसको गीला नहीं करना है। तो इस तरीके से आप पकौड़ियाँ बनाइए, खाइए, इंजॉय कीजिए और घर रहिए, सेफ रहिए। और आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए। वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.